बाय the ये अमेरिका के पर जो आज एक्शन बन रहा है और आगे बनेगा इस पर आपने एक ट्वीट भी डाला है वीडियो भी डाला है यही बताते हुए कि क्या कुछ रीजंस हो सकते
बिल्कुल बिल्कुल, ये लोगों को जानने समझने की क्या कई बार क्या होता है कि कमेंट्री में लोग ज़्यादा फोकस नहीं करते हैं, तो मैंने कहा कि एक बार ज़रा दर्शकों बताएँ, एंजॉय कीजिए, पढ़िए, देखिए, सुनिए, मज़ा आएगा।
अपनी नॉलेज बढ़ाई ये अनिल जी आपको बता रहे हैं कैसे ये आगे की प्रिडिक्शन करनी है। अच्छा सर कल बड़ा दिन था सेलिब्रेशन के लिए बट हमारी सेलिब्रेशन आधी अधूरी रह गई आप स्टूडियो में थे नहीं। तो एक बार फिर से फॉर्मली आपको बहुत बहुत बधाई। 21,080 का जो प्रिडिक्शन किया था <coughs> 2021 जनवरी में जब 14,000 का nifty था वो कल आपका अचीव हो गया।
दीप, मेरे दो तरह के दर्शक हैं और मैं चाहता हूँ दोनों ही दर्शक अच्छा पैसा बनाएं। एक वो जो डेली वाले हैं, ट्रेड करते हैं, जिनको रोज़ के लेवल्स की ज़रूरत होती है, किन लेवल्स पे रुकेगा, किन लेवल्स पे सपोर्ट लेगा, आज का डायरेक्शन क्या करना चाहिए, गैप से गिफ्ट nifty ऊपर नीचे खुलता है तो क्या करना चाहिए, उनके प्रति मेरी जिम्मेदारी जो मुझे रोज़ सुबह पाँच बजे किक लगाती है, चल बेटा उठ, तबीयत ख़राब है, कम है, अच्छी ज़्यादा है, <coughs> ऑफिस पहुंचो, लोग इंतज़ार कर रहे हैं, लोग प्यार से इंतज़ार करते हैं, तो हमारी जिम्मेदारी है और ये जिम्मेदारी पिछले 2005 से मैं निभा रहा हूँ, ठीक है। एक वो लोग हैं जो दिल्ली वाले, उनका प्यार भी बेशुमार है, लेकिन दूसरी तरफ ऑन ब्रॉडर नोट हमारी जिम्मेदारी उन लोगों के प्रति भी उतनी है, उनसे ज़्यादा ही होगी जिनकी हमें wealth बना कर देनी है कि आप बाजार के बड़े ट्रेंड को ना छोड़ें, वो पकड़ें और वो लोगों तक पहुंचाएं, ये बहुत ज़रूरी है। खाली फैशन के लिए बोलना कि बीस हज़ार हो जाएगा, पच्चीस हज़ार हो जाएगा, बाईस हज़ार हो जाएगा, पचास हज़ार बैंक nifty हो जाएगा, ये तो बड़ा आसान सा काम है। लेकिन क्या इसके पीछे कोई डेटा सबसे, एक मेरा व्यू होना अलग बात है, मैं मुझे ये लगता है, तो दीप आप भी बोल सकते मुझे ये लगता है, आपको दोनों में से कोई एक सही पड़ेगा, दोनों भी सही हो सकते हैं, दोनों भी गलत हो सकते हैं, लेकिन क्या आपके पास कुछ ऐसे डेटा हैं जो चौदह हज़ार की nifty पे डेटा के बेसिस पे प्रॉपर आधा घंटे का हमने रिसर्च बेस्ड शो किया, ये प्रेडिक्ट किया कि इक्कीस हज़ार अस्सी nifty होगा और बिना किसी बड़े करेक्शन के होगा।
जी। ये सबसे बड़ी बात।
ये सबसे बड़ी बात कि आपको एक तरफा तेजी मिलेगी। ये मैं बता सकता हूँ कि शायद पता नहीं है इस तरह के चीज़ों के लिए किस तरह के प्राइस मिलते नहीं मिलते, नहीं तो हमारी टीम ये प्राइस डिजर्व करती है कि इस तरह का Bull Run आप प्रेडिक्ट कर रहे हैं।
बिल्कुल।
सो मेरा पॉइंट है कि जो हमारे इन्वेस्टर्स हैं जो 2020 के बाद मार्केट में आए, ठीक है, इन लोगों का एक्सपीरियंस अच्छा होना चाहिए, न कि इससे पहले कि जितने Bull Run हुए हैं, इसके पहले जितने Bull Run हुए उसमें लोगों का एक्सपीरियंस खराब हुआ है। जब Bull Run खत्म होता ना बहुत पैसे लगते हैं, और मजे की बात यह कि उसके पहले भी पूरे पैसे नहीं बना पाते हैं, वो तो पहले तो बनाए नहीं और बाद में भी छोड़ गए।
करेक्ट सर
तो इस बार हमने कोशिश यही की कि आप इस Bull Run में पूरा पैसा बनाएं, और इसीलिए हमने चाहे आप ये जनवरी 2021 15 जनवरी 2021 का शो था जब हमने कहा कि इक्कीस हज़ार अस्सी का टारगेट है बिल्कुल।
पूरा पैसा मैंने। यस यस सर एक बार याद दिला दें?
और उसके बाद मुझे याद है 15 जून 2022 पर जब 15,200 का nifty था तब मैंने आशु जी को बोला था साढ़े तीन बजे के हम जाकर दुनिया भर में पैसा लगाएँगे।
एग्जैक्टली तब इंडिया की आपने बोल्ड प्रेडिक्शन
मैंने बोल्ड प्रेडिक्शन कहाँ जाएँगे यहीं आएँगे। मार्च के अंत इसी महीने में अप्रैल की शुरुआत में उन्होंने कहा कि mid cap small cap share में ऐसी तेजी देखते रह जाएँगे।
बोला था।
और लास्ट हमारा बड़ा प्रेडिक्शन जो था 26 अक्टूबर का 25 अक्टूबर को कि और उससे तीन दिन पहले मैंने कहा था बहत्तर घंटे निकाल दे। पच्चीस अक्टूबर को कहा था चौबीस घंटे पच्चीस पच्चीस घंटे क्योंकि हम तीन बजे दो बजे ढाई बजे शो कर रहे थे।
पच्चीस घंटे पच्चीस घंटे थे ढाई बजे थी हाँ।
तो पेशेंट अगर ये बच गया यानी कि आपकी पोजीशन बच गई तो आप देखिए जो तेजी हो रही सो मेरा मानना ये है कि दीप हमें इन्वेस्टर्स को बड़ी wealth बना के देनी है।
यस सर
और इसमें कोई हमारी कलाकारी नहीं है।
जी।
हम कोई बहुत महान काम नहीं कर रहे हैं। ये मार्केट है ये इंडिया है ये इकोनॉमी है वो पैसा बना रही है। हमें सिर्फ हल्का सा डायरेक्शन देना है कि भाई किधर जा रहे हैं। हमें सिर्फ थोड़ा सा कॉन्फिडेंस देना है, बने रहो टिके रहो डटे रहो पैसा बनेगा। करने वाले सारे हमारे इन्वेस्टर्स हैं हमारे दर्शक हैं पैसा वो लगा रहे हैं। सिर्फ उनको एक कॉन्फिडेंस चाहिए कि हाँ भाई अनिल जी बोल रहे हैं ना ठीक है डरना नहीं है। बोल रहे रखो ना कितने लोग इरडा के लिए मतलब इतने रोज मैसेज आ रहे हैं दीप कि सर आपने बचा लिया नहीं तो हम तो बत्तीस वाला जिंदगी में इतना इतना सारा पैसा वैसा हाल है कि मतलब देखा ही नहीं कभी है ना।
पहले दिन ही निकल जाते। करेक्ट देखे नहीं।
तो यही बात है कि hold is our bold call.
Bold is our bold call बिल्कुल सर। और इस बार नहीं देना है नहीं देना है नहीं देना है ये भी आपकी थीम थी। एक बार याद दिला देते हैं ये जो Bull market का टारगेट है कब बोला था कैसे बोला था और क्या प्रेडिक्शन थी उस समय?
अगर मैं 132 परसेंट के आसपास का डेटा लूं तो इस Bull Run में मार्केट जाना चाहिए 17,650 तक। तो 2008 से 2010 के जो Bull Run में 150 परसेंट बॉटम से भागे थे मार्केट। तो उस लिहाज से आप देखें तो इसमें 19,025 का लेवल निकल कर आता है। ये बुल के सिनेरियो है जहां पर आप 21,000 के ऊपर निकल कर आ सकते हैं और ये लेवल निकल कर आता है 20,400 से लेकर 21,080। ये फाइनल टारगेट इस Bull Run का बनता है। चौदह हज़ार पे जो हमने nifty का तीसरा बुल टारगेट दिया है इक्कीस हज़ार अस्सी, और उस टारगेट की सबसे खास बात ये दीप कि हमने कहा बिना किसी साइजेबल करेक्शन, आज आपको इक्कीस हज़ार पे बाईस हज़ार और तेईस हज़ार बोलने वाले पचासों लोग मिल जाएंगे, पूरा हिंदुस्तान मिल जाएगा, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है इक्कीस हज़ार पे, आपको पता है आपने तीन राज्यों के चुनाव के नतीजे देख लिए।
बुल टारगेट यस यस मिल जाएंगे।
कौन मैका लाल था उस समय जो ये बोल सकता था चौदह हज़ार से कि इक्कीस हज़ार का nifty आएगा और बिना करेक्शन के आएगा। सात हजार वाला चौदह हजार का nifty हुआ था एग्जैक्टली।
यस
उसके बाद हमने ये तब दिया और तब बहुत ही हिम्मत का काम था और आज तक कभी ने Bull market का फॉर्मूला बनाया नहीं था।
यस सर
हमें अपनी कैलकुलेशन पे भरोसा था, हमारे फॉर्मूले पे हमें भरोसा था और क्यों इतनी तेजी बनेगी उस पर भरोसा था, इसलिए आज इक्कीस हजार अस्सी आपके सामने।
और और ये Bull Run का फॉर्मूला पूरी एक्यूरेसी के साथ कल आपने बड़ा टारगेट भी इस पर आते हुए देखा। तो अनिल जी सवाल यही बनता है, अब तो ये टारगेट आ गया, अब यहां से कहां आगे की राह कैसी है?
W I P, work in progress.
W I P.
<laughs> नहीं बिल्कुल।